आर के चनल में आपका बहुत बहुत स्वाकत है आज आपके सामने एक मैं बेबी स्वेटर लेकर आई हूँ जो की इस तरह है यह देखो मैंने एक ही इक साइड बनने शुरू की है जो यह डिजाइन आके बन के आता है यह वाला यह मैंने चोटे बेबी के लिए बनाया शेय मंत के बेबी के लिए बनाया है तीस फंदे मैंने आगे वाली हिस्से के डाले और आठ फंदे हमने बटन-पट्टी के डाले इतना मैंने बनाया अब डिजाइन स्टार कैसे करना यह आपको दिखाती हूँ दो तीन चार पांच छे साथ और आठ आठ हमारे बटन-पट्टी के हुए धागा आगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और आठ आठ फंदे उतार के हमने धागा पीछे कर लेना ऐसे यह मैंने पहले वीडियो बनाई हुई है इसका डिजाइन की और वहां से आप देख सकते हो और एंड तक वीडियो देखना क्योंकि एंड में आपको सारा पता दूँगी एक सार के बच्चे के लिए कितने, दो सार के बच्चे के लिए कितने सारा मैं आपको अक्स्प्रेयन कर दूँगी आठ हो गए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ हमने सीधे बुन लेने एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और आठ फिर धागा आगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और आठ दागा पीछे एक, दो, तीन, चार, पांच, और छे उल्टी स्लाइग जी छे फंदे हमारे पहले सीधे बुनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे धागा आगे, जो हमने अफंदे बुने नहीं थे न, उतारे थे वो हमने उल्टे बुन लाने एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और आठ धागा पीछे, जी हमारे फंदे सीधे आगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और आठ धागा पीछे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और आठ आठ, आठ, पंदे का इसे डिजाइन है, एक, एट, पंदे का दागा पीछे, फिर जी आठ पंदे हमने बट्टी के आगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और आठ सीधी सलाई, आठ फंदे हमारे बट्टी के, एक, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और आठ धागा आगे, जे फंदे हमने उतारने हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और आठ आठ फंदे उतार के धागा पीछे कर लेना, फिर ये आठ फंदे हमने बुन लेने, सीधे इधर से हमने उतारने, उल्टी तरफ से हमने ये फंदे उल्टे बुन लेने ये हमारे आठ फंदे होगे धागा आगे एक, दो, तीन, चार, पांच, चे, साथ, और आठ जाड़ा पीछे एक, दो, तीन, चार, पांच, और चे ऐसे हमने साथ बनाने है जो दो बन गए है, पांच और बनाने है उल्टी तरब से, पहले छे फंदे हमारे सीधे आ जाएंगे तो धागा आगे, आठ फंदे हमारे उल्टे दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और आठ दागा पीछे, आठ फंदे हमारे सीधे ऐसा आप पूरा कर लो, जे हमारे दो बना लिए है ऐसे हमने साथ बनाने है, साथ बनाकर फिर आगे आपको दिखाती हूँ क्या करना जे पूरा हो गया, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ जे साथ हमने बना लिए जैसे, अब हमने इसको डिजैन को चेंज करना है आगे हमने जहां से शुरू किया था, अब हम जहां से सीधे बुनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और आठ पट्टी के हो गए, आठ जे वाले हो गए आगे धागा करना, अब जे उतारने हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और आठ एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ धागा तीछे अब इसके उपर डलेंगा जैसे देखो यह नीचे दो बने न इसके उपर नीचे यह बना ऐसे इसके उपर बन जाएगा यहां सीधे अब पूरे सीधे आ जाएगे पूरे नीचे दो बनाए थे अब उपर एक का आएगा यह वाला उल्टी तरफ से आठ पंदे वह थे बाकी आगे वाले जितने थे धागा आगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और आठ आठ, पठन पट्टिक यह थे, यह वाले जितने थे हुआ आपने फिर साथ आगे यह वले बनाने हैं ऐसे आप कम्प्लीट कर लो फिर आगे आपको बताती हूं क्या करना यह देखो जह मैंने बना लिया आगे आपको यह बनाना भी सिखाऊंगी थोड़ा बना ले तो जह मैंने आगे वाला हिस्सा फिर बाजू बाजू के मैंने दीचे थे 32 फंदे डाल के उपर फिफ्टी फंदे किये पीछे वाला हिस्सा इसमें 60 फंदे डाल ले मैंने फिर बाजू कि और फिर मैंने आगे वाला हिस्सा डाला अब हम इकठ्था कर लिया सारा एक स्लाइमें डाल लिया मैंने यह देखो एक स्लाइमें डालके अब हम स्टार्ट करते हैं आपको जहां यह बनाना मैं बाल में सिखाऊंगी यह देखो करने के पाद हम यहां पर ले बटन होल बनाएंगे अब ने बटन होल कोई नी बनाया उपर हमने तीन फंद तीन बटन चार बटन रगाएंगे यह देखो तीन फंदे बुन लिये चार धागा आगे दो का एक फिर सारे हमने अब सीधे सीधे ही बुनने कोई डिजाइन नी डालना सारे सीधे सीधे ही बुनेंगे यह पूरी स्लाई हम सीधी जाएगी उल्टी तरफ से भी सीधी जाएगी पूरा सारे कठे करन के बाद हमने शुरू किया पहले आगे वाला हिस्सा फिर बाजू फिर पीछे वाला फिर बाजू फिर आगे वाला ऐचे लगा के अब बाजू आ जाएगी यह हम धागा साथ साथ ले जाएंगे क्योंकि निकले ना बाजू फिर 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 फ कि द्धागा साथ साथ जो हमने तागे छोड़े हैं साथ साथ ले जाएंगे क्योंकि इससे साथ हमारा खराब ना हो जाएं कि द्धागे साथ साथ ही ले जाएंगे पीछे बाड़े के बाद फिर बाजू आएगी बाजू के वाद पर आगे वाला हिस्सा आएगा कि उल्टी स्लाइ सारी सीधी जाएगी इतना कर लो आप फिर आगे आप दखाती है यह यह पूरा आजाएगा इसके बाद फिर हमारी बाजू आएगी यह वाली फिर पीछे वाला हिस्सा आएगा इतना करके फिर आगे आको दखातीन क्या करना यह देखू मैंने चार सुलेंगा सीधी सीधी चिड़ा लिए चार सुलेंगे लिए इसी चिड़ाने के बाद अप देखो क्या करना दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ और आठ, आठ पड़न पट्टी के हमने छोड़के न धागा आगे करके दो का एक हमने जाली बनानी है जा हमने वीबन परोना है एक और दो, फिर धागा आगे दो का एक फिर एक और दो, धागा आके दो का एक एक, दो, धागा आगे दो दो फंदे बुनके हमने जाली बनानी है पूरी ऐसी हम जाली बना लेंगे उसके बाद हम सीधी और तीन सलईया और चरा के उसके बाद हम डिजाइन बनाएंगे आगे और बताओंगे फिर क्या करना है धागा आगे दो का एक एक दो धागा आगे दो का एक पूर्य राउंड चे अपने रीबन पर आएंगे प्रहेंगे हैं दागा आगे, एक दो, धागा आगे, एक दो, दागा आगे, एक दो, दो थन्दे बुनके आप जाली बनाते हैं, जाओ, एक और दो, धागा आगे, दो का एक, एक दो, धागा आगे, दो का एक, एक दो, धागा आगे, ऐसे पूरा अपने स्लाई कंप्लीट करने में, एसे पूरी स्लाई कंप्लीट कर लो, फिर आगे बताती हैं, यह देखो, पूरा मैंने कर लिया, यह हम लास्ट हमारी पट्टी के आठ फंदे आ ले, विट्टी स्लाई भी हम सीधी ही डालेंगे, दो स्लाई हम सीधी सीधी और डालेंगे, तीन होगे हमारी चार करने हमने, यह देखो, तीन होगे, यह हमारी एक, दो, तीन, चार करेंगे हम, उसके आगे आगे हम ऐसे सीधा उल्टा डालेंगे, यह चार करके, फिर हम सीधी उल्टी स्लाई डालेंगे, ऐसे आप इतना बना लो, फिर आगे आपको दिखाती हम क्या करना, फोड़ा बना कर आपको आफे में दिखाती हम, यह देखो, जे मैंने, एक, दो, तीन, चार, चार जे वालियां, आट स्लाईयां जे वालियां होगी, और बारा स्लाईयां मैंने जे वड़ी चड़ाई, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा, बारा, ट्वेल, बारा स्लाईयां हमारी जे वालियां होगी, और चार जे वालियां होगी, यह सीधी और उल्टी स्लाई चड़ाई हमने, सीधी और उल्टी, अब हमने बटन होल करना, तीन पंदे बुणके धागा आगे, फिर दो का एक, जे आठ फंदे हमारे बढ़न पट्टी के हो गई, अब हमने क्या करना, एक सीधा, दो का एक, हमने फंदे कटाने हैं, फिर एक सीधा, फिर दो का एक, एक सीधा, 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 दो का एक, एक सीम्पल, फिर दो का एक, एक एक फंदे हमने वैसे बुन लेना, एक फंदे को हमने दो का एक कर देना, एक वंदे हमारे घट रहे हैं एक वैसे बुन लेना एक हमने दो का एक कर लेना ऐसे पूरी हमने रोह खतम करनी है एक सिंपल बुन के फिर दो का एक कि फिर आसे हमने जह चार बनाई थी अब हम तीन बनाएंगे आगे हम तीन सीडी सीडी से लाहियां चड़ाएंगे ऐसे आप पूरी रोह खतम करनी है मारे फंदे घट रहें अब दो का एक एक सिंपल फिर दो का एक एक सिंपल दो का एक एक सिंपल ऐसा पूरा करके आप उल्टी स्लाई भी हमने सीधी ही बनानी है थोड़ा बनाकर फिर माब दिखाती ही हूं। फिर हमने सीथी सीधी या फिर हमने जैसे हमने जे चार डाली आफिर हमने तीन डालनी है कर देंभ को です the column डाल्वक फिर आपको मैं दिखाती हम ति सिधा उल्टा ही बुनना तुनित करदें कटा के मैंने एक सलाई मैंने सीधी सीधी चड़ा लिए अब अमने तीन सलाईय ऐसी बनानी है यैसे यह बनाई यह चार बनाई न हम अब तीन बनानी तीन बनाके फिर सीधी उल्टी हम बनाएंगे उखेपा फिर फंदे हम सीधी उल्टी बनाएंगे पिरले हमने तीन एक डाले दो और डालेंगे सीधी सीधी की दो और डालके फिर आगे हम सीधी उल्टी डालेंगे यह मारे बटन होल भी साथ साथ बनाएंगे बटन होल अपने साथ से चोटे बड़ जार छोड़के बनाने मैंने चार बटन लगाने हैं तीन चारी ऐसे बना लो फिर आगे आपको दिखाती है कि यह देखो इतना हो गया अब जहां से बटन होल बना लिया मैंने अब क्या करना यह तीन छे स्लाई है जड़ा के मैंने सीधी उल्टी की फिर टड़ा वाली आप हमने क्या करना दो का एक हर स्लाई में दो का एक करते जाना फंदे हमने बंक कटान दे जाना घट रहे हैं फंदे हमारे कि दो का एक हरस हर फंदा दो का एक करते जाना कि दो का दो को बटन पत्ति के छोड़के बाग की दो का एक करते जाना इस बटन पत्ति के छोड़के आठ फंदे फिर दो का एक कि दो का एक दो का एक दो का है भंदो का एक फन्दा ऐसे पूरे फंदया बंद कर लो पूरी रो ऐसे कम्प्लीट कर देने आपने दो का एक करते जाना यह देखो इतना हमारा बन गया यह देखो अब हम लास्ट बॉर्डर बनाएंगे इसके उपर यह हमारी बाजू अब हम इसका एक वर फंदय हमने हो पहले हमने यहां फंदय कटाये थे यह चार स्लाइब हमने डाली फिर तीन फिर दो अब हमने बॉर्डर बनाना है जे आठ फंदय हमारे बटन पड़ती के यहां दो का एक फिर एक दो फिर दो का एक फिर एक और दो फिर दो का एक एक दो दो फंदे हमने प्लेन बुनने हैं और एक फंदा हमने कटाना दो फंदे के बाद एक फंदा कटाना हमने एक और दो बुनके फिर दो का एक कर देना एक और दो बकित दो फंदे सिंपल बना के फिर हमने एक फंदा कटाना है छोटे बच्चे का इसलिए हमने फंदे ज्यादा कटवाने पड़े हैं जे बड़े बच्चे का होता तो फिर जे लोड नहीं थी ज्यादा फंदे होन करके छोटे बच्चे करके इसलिए फंदे हमने कटाए है दो बुन के दो का एक एक और दो फिर दो का एक दो सिंपल दो का एक दो का एक लास्ट मारे फंदे बढ़न पटी के जह हमारे 54 फंदे पटी के बिना 54 फंदे हमारे 54 फंदे हमारे 54 यह वाले यह मरे गले के बड़न पटी के एक्स्ट्रा बड़न पटी के हमने गिने अब हमा अब हमने कुछ नहीं करा आप आप हमने सीधी सीधी है एक दो-345 पांच हमने सीधी सधी सल्ग Ouya चडानि है और हमारा बॉर्डर बन जाना कि इसकर वлан हम इसको बंद कर देंगे आप हमने कोई कटाई नहीं करने कुछ नहीं ना बस अबॉर्डर बनाना है हाङ हम पुरा बोड़र बनाके फिर आपको मैं दिखाती आप जेवाज पूरा बॉड़र बनके त्यार हो हो जाएगा आपके मैं दिखाती बना कर पूरा बॉर्डर दिखाती हुआ यह देखो जिप मैंने पांच नहीं बनाई मैंने चार बनाई एक दो तीन चार पांच जारा चोड़ा हो जाता था इसलिए मैंने पांच बनाई अब हम इसको बंद करेंगे सिंपल जासे हम आसे सिंपल की तरह पूरा बंद कर देंगे कि पूरा बन के तियार हो गया अब आपको मैं यह बनाना सिखाऊंगी कि यह कैसे लगते हैं यह मैंने रीबन लिया है ऐसे डेट सेंटीमेटर चार पांच सेंटीमेटर यह हमने दिया है यहां से इसको पकरना ऐसे आप को आप लाइट सी तरह से अपना धागे ना निकले इसलिए इसको रहा था गरम कर लें बल्कुल सिंपल आपने यासे तंके लगा दने थोड़ा अंदर की तराफ इसको राउंड कर तो आपको देखना तो मेरे चैनल दूसरे चैनल पर भी है और इसके अंदर हम रिबन डार लेंगी जिब्रीक वाला आपके लें लेंगी जिए और लेंगी तो आपका प्राह मेंगी पहा अंदर हम अंदर हम ओूसरे बुले दो में रीबन डाल देंगे जो हमने जाली बनाई थी ना वहां हम डाल रहे हैं जो हमने जाल रहे हैं जो हमने जाल रहे हैं हुआ जए प्रच जजब टॉड़ाई लेयर पड़ा हुआए कि इसाब से है कि सेट कर लेंगे जहां बाजू की हम स्लाई कर देंगे यहां जहां से ऐसे पूरी स्लाई आ जाएगी यहां बटन लगाएंगे बटन हमारे एक दो तीन और चार लगेंगे मुमद मुम्मद मुम जन स्टितास 머리 झाया हमरे भाएंगे लुक जाएगे पो अपना हम जेख सोती आ जे इस दूप्ल información अब हम इसके साथ तोप्पी और बूट और दस्पाने भी बनाएंगे यह आप देख लो आगे हम वह बनाने जा रहे हैं देखो मेरा पुरा स्वर्टर बन गया इसकी मैंने लंबाई रखी है 14 इंच 14 इंच की लबाई है और 10 इंच इसकी चुड़ाई है यहां से मैंने बाजू की साथ इंच यहां से मैंने रखा बाजू की साथ इंच यह एक साल के बच्चे के आराम से आ जाएगा 6 मिन्य से लेकर एक साल के बच्चे के लिए हैं यहां हम बटन लगा देंगे अब हम बना रहें कैप कट मैंने जिचे मैंने का मैंने चार जबनने मैंने चड़ाकर बटन टोरी डालने के लिए मैंने इडी होल की है आ या फोसे डाली होई है यह मैंने डिजाइण बना दिम बिच बीच में यही वाला design इसके बार मैंने सीधी सीधी चलाई है चडाई है इसके वेरे 80 फंदे डाले हैं इसकी लंबाई कितनी बनाई है चुड़ाई तो आप 80 फंदे होगे इसकी चुड़ाई है लंबाई है 6 flesh और इसकी एसे हम बनाएंगे इसकी ऐसे भी छे इंच ही होगी लुबाई चुड़ाई दोनों बराबर कर लेनी आपने अब मैंने 80 फंदें डालके मैंने जे डिजैन डालके मैंने थोड़ा सीधा-सीधा अब हम आने दोने फंदों को आधे-अधे कर लिए 40-40 फंदे कर दिये आप इसको हम बंद कर देंगे अब एक टीफंद डालके मैंने इसको बंद करने जा रही है बंद करना आप पहले फंद हम ऐसे जो पहले फंद हमने इस तरफ से करना ये पंद हम ने गरा देना जी वाला जो हमने इस तरह करना ये फंद ने गराना जो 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 वे पंदा निगरान पंदा इस तरफ से लिए लगाई वे लिए लेट बियाना करना ये हमने फंदा ग्रादेना नीचे ये देखो अब जी ये इस्तरा करना ये नी ग्राना अब ये वाला ग्रादेना नी और ये वाला नी फिर ये वाला हमने ग्रादेना ये वाला नी ऐसे आप पूरा ये आपको ये सही ना लगे तो आप दो स्लाइणों से बंद कर सकते हो दोनों स्लाइणों से आप बंद कर सकते हो जो आपको मुश्किल लगे तो आप सिंपल दूसरी तरह बंद कर सकते हो जो आपको अच्छा लगे ऐसे दोनों फंदों को लेकर दो एक स्लाइणों और लेकर तीन स्लाइणों से बंद हो जाएगा ऐसे आप देखो जाएगा आए जा नाजर नियारन कासे स्लाइण आपका श्लाइण की एजिया आपको अजिया पुरा बंद कर दो कर दो कर दो दो कर दो कर दो ये से अपकाई रसा का झांट झाल झाल अब इसके अंदर भी हम जारीपन टाल देंगे झाल झाल आप बनाएं कि हम बूठ जे देखो जे मैंने एक बूठ बनाकर रखा हुआ है आप दूसरा आपको बनाना सिखाती है मैंने चत्तीस पंदें डाल लिए चत्तीस पंदें डाल के मैंने यह देखो मैंने कैप बन गई थी अब हम बूठ बनाएंगे यह देखो जे पूरा मैंने सेट बनाया है यहां से शुरू करके नीचे की और रिबंदें डाल लिए मैंने और चार छेस लेंगा मैंने सीधी सीधी चड़ा लिए अब हमने जारी डालेंगे यह रिबन कालने के लिए तीन पंदें बुनके धागा आगे दो का एक एक दो धागा आगे जाली डाल लेनी आपने एक दो धागा आगे एक और दो धागा आगे दो का एक एक दो धागा आगे दो का एक एक दो धागा आगे एक दो का एक ऐसे पूरा खतम करके आप उल्टी स्लाई भी आप सीधी डाल लेना यह मैंने एक दो तीन चार पांच पूरी करके फिर आगे आपको डिजाइन बनाना सिखती हैं अब इसके हमने तीन ही से कर लेने हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा इधर बारा इधर और बीच वाले हमने बुनने हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा एक दो तीन चार पांच छे दो फंदे हमने इसे फिर धागा आगे हमने ये वाला डिजाइन डालना ये वाला धागा आगे एक दो तीन चार पांच छे साथ और आठ दो फंदे फिर हमारे सीधे स्याड़ा दे आजाएंगे अब ये फंदे हमने छोड़ देने और ये फंदे हमने छोड़ देने सिर्फ इतने फंदे हमने उनने हैं दो सीधे आएंगे आठ उल्टे दो तीन चार पांच छे साथ और आठ धागा पीछे दो हमारे फंदे सीधे दो सीधे फिर धागा आगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ धागा पीछे दो सीधे जो डिजयन हमने उसमें बना है था वही डिजयन हमने इस परड़ा बना अब इतना से बंने हैं इतना बंत लो जेशे हमने साथ करने यह वले इतना बंत लो पिया आपको दिखाती हूं क्या करना और जै देख जह मैंने 해도yr डिजाइन बना लया उन्वर और उसके उपर मैंने छेस्ञाया सीधी की ले लिया छेस लाइख एक था तीन गषेस्ञाया आप क्या करना अब हम्हाने फंदे कटाने एक फंद रीया कि एक फंद इस नंघा लिए यह फंद फंदा हमने इधर से कटाना है दो का एक इधर से कर लेना कि उल्टी स्लाइस पूरी सीधी एक फंदा उतारा दूसरा भी उतारा धागा पीछे दूसरा उतारा फिर फंदा बुनके इसके उपर से यासे इसको छोड़ दिया इधर से भी दो का एक उल्टी स्लाइस सारी सीधी दा उतारा फिर पंदे के उपर ऐसे ने ऐसे उतार दिया कि दो का एक कर दिया है हमारे पार फंदे एक दो तीन चार पांच छे फंदे बच गए उल्टी स्लाइप पूरी सीधी दागा पीछे अब फंदा नहीं हमने कढ़ाना अब हमने फंदे जहां से उठाने हैं है दो एद देख़ा रहे है देख़ा है है एद दो पीछे से लेना तीन चार पांच छे साथ आठ नो और दस एक ग्यारा ग्यारा फंदे हमने ले लिए अब हमने सीधी स्लाइट रादनी ये वाले फंदे भी साथ बुन ले ने विदी स्लाइट ग्यारा फंदे हमने इदर से उठाने है हुआ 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 2 2 यिन चार पांच चे, साथ, आट, नौ, दास, और ग्यारह, और यह फंदेगे हमने साथ ही भून लाने, अब हमने, एक, दो, तीन, चार, चार स्लाइगा हम सीधी-सीधी चड़ाके, आट स्लाइगा सीधी-सीधी हो जाएंगी जब, फिर हम अब कटाई पानी शुरू करांगे, आट स्लाइगा बुन लो, फिर आगे आपको बताती हूं, यह हो गया, अब हमने क्या करना, फिर ना, स्टार्टिंग में एक, दो का एक कर देना, दो का एक, बाई फंदे थे हमारे, अब इक की रह गए होंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, 16, 17, 18, 19, 20, और 21, 21 इस की रह गए की सीथ के सामने आप आप आ कए, फिर थे 12 करना, फिर एक पंदा बुन लिया, फिर दो का एक, बाऊंच, तीन बार करना, फिर इक रह बुन लिया, फिर 12 का एक, इदर भी की एक दो तीन चार पांचे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तीरा चोदा पंदरा सोला स्थारा ठारा उन्निस बीस इकिस बाइस हो गए एक फंदा हम जहां से कटा रहेंगे इकिस हो जाएंगे उल्टी स्लाइस सारी सीधी उल्टी स्लाइस पूरी सीधी जाएगी यहां जहां भी हमने फिर दो का एक कर देना उल्टी स्लाइस पूरी सीधी सीधी स्लाइस फिर आ गई फिर हमने जहां दो का दो का एक तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तीरा, जोदा, पंदरा, सोला, सतारा, ठारा, उननीस और बीस फिर देखो आ गए, उसके सामने आ गए, यहां हम दो का आगे हमने एक फंदा विच बुना था अब बुनना ने, तीन बार हमने दो पर एक एक करते जाना इदर हमारे पंदे भी, उतने हो गए, विजए यहां भी हमने फिर दो का एक उल्टी स्लाइ पूरी स्टाइब करते हैं सीधी स्भाइब पूरिय एक सिधी स्वाईब फिर दो सीधी स्वाइब फिर द्नका एक सग्ट में iki वी शुद्व कर दे सब lakhता है और अब हमसे जहां से फंदे नहां हम अकुछ कुछ नहीं करना में सिंपल बुण जाने और इधर भी हमने लास्ट में में दो का एक करना इधर भी दो का एक करना जहां कुछ नहीं करना पूरे स्लाई सीधी चलालो पूरी तो उल्टी स्लाई भी सीधी चड़ाके जहां से कुछ नहीं करना अब जहां से दो का एक यहां करना बस अब हमने आधे आधे फंदे कर लिए दोनों तरफ से आधे आधे फंदे कर लिए और हम इसको बंद कर देंगे चाहे आप सुजी के साथ कर लो चाहे आप सुजी के साथ कर लो सुजी के साथ मैं टोपी बंद करने सी खाई सी पर से इसके साथ मैं आप सुजी के साथ बंद करना भी स्खा देखती हुआ दोनों तरफ से एक फंदा उठाना कि दोनों तरफ से किक फंदाव लेके इसे बंद गया देंगे जह हमारे दास्तास फंदे 20 पिस फंदे आए दोनों तरफ ऐसे पुरा आप बंद करते हैं पूरा बन के त्यार हो गया अब हम इसकी स्लाई कर देंगे जहां से और बाद में इसमें रिबन डाल देंगे और जहां से हम रिबन लगा देंगे ऐसे पूरा त्यार करके आपको फिर मैं दिखाऊंगी अब बनाएंगे हम हाथ के इसको जस्ताने बोलते हैं गलप्स भी बोलते हैं यह हम तीस फंदे डालके मैंने एक दो तीन चार स्वाइया मैंने सीधी डालके फिर मैंने सेंटर में डिजाइन डाला दोनों तरफ से छोड़के डिजाइन डालके के फिर हमने दो सब्सक्राइब करने शुरू कर दी है यह मैंने तीस फंदे डाले तीस फंदे डालके आप इतना बुन लो एक दो तीन चार चार आठ सब्सक्राइब इतना बना लो फिर आपको मैं यह ड्राइन दिखाती मैं कैसे बना ना जिए बना लिए मैंने से टो में मैंने 11-11 रखे बीच में 8 तेरा के फंदे तीस फंदे थे न हमारे बीच में आठ गए गयारा किया जडा में आब तो मैंने डिजाइन डाल लिया अब मैंने दो स्लाइया चार स्लाइया मैंने सीदी सी चड़ा के अब दिखो एक फंदा उतार लिया फिर दो का दो का एक बाकी फंदे सारे सीधे अब कोई डिजाइन नहीं डालना हमने फिल्कुल सिंपल सीधा ही बुनना है उल्टी स्लाइय भी सीधी और सीधी स्लाइय तो सीधी बुननी है दोनों तरफ से हमने के एक फंदा कटाते जाना है दोनों तरफ से हमने करना हमने करना उल्टी स्लाइय में कुछ नहीं करना आज देखो दो का एक सीधा ऐसे आपने दोनों तरफ से फंदे कटाते जाओ मैंने कटा लें दोनों तरफ से फंदे अब हमारे पास ठारा फंदे रहे गए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ स्लाइय मैंने सोला स्लाइय मैंने यह डाल के ऐसी शेप आ जाएगी और जे ठारा फंदे रहे गए अब हमने क्या करना है यह सारे फंदे हम सुई में डाल लेंगे सारे फंदे सुई में डाल लेंगे अच्छे सुई में सारे फंदे हम डाल लेंगे अच्छे सारे फंदे कर देंगे अच्छे सारे फंदे करके फिर हमने इसकी स्टिचिंग कर देंगे कर लेखंगे यह जाओने बहर मैं बहर प्रथे कर देंगे कर दीजे कर दोर सक्छे कर प्रशब आपने बंद करते हैं अब हम जैसे हमने ये बनाया ऐसी हमने ये हमी बनाया हम हम आपने दो फ्रीस आपै बनाया बनाया थिल्ट हमने पुष जैसे हमी आपको पूरा में त्यार करके इसके उपर भी ऐसे लगाना हमने जैसे यह लगा हमने पूरा त्यार करके आपको फिर मैं दिखाती है यह न सीधे साँ हम यह आपको के पुरा तियार हो गया जैस के बुट में इस ग्लापस और जैसे और जैसें मंने और एक साल के बच्चने के लिए हैं आपने दो साहब के बच्चे के लिए बनाना हो तो आप सेemedर फोर मत रहा पाला के पीछे वाले हिस्से में उसके आधे-आधे आगे करके बड़न पट्टी के एक्स्ट्रा बना कर आप लगा बना सकते हूं कि होफुली आपको बहुत पसंद आएगा लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना और वद्त वद्त शेयर करना थैंक यू कि हुआए भूलना कर दो हम कर दो कर दो फाह सिखने सकता हूं को हम रखके बड़ना घर हो जआए pakatarे अ बना कर अधी जड़ना कर दोद्क्राल करते हूं कि हम कि कि पलत आए आपतां र miracles को अकर्प्ट कर वीना रो ड़्िफदार प्राइब 4 वी यिवह सायम